नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है अभिशेक सागर और नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है अभिशेक सागर और मैं एक यूट्यूबर हूँ जो कि टेक्निकल सागर नाम के एक चैनल को चलाता हूँ आज मैं कुछ आपसे बाते करना चाहूंगा यूट्यूब के बारे में बताना चाहूंगा कि यूट्यूब पर क्या चल रहा है कैसे अंधभक्ती आज कल बहुत ज़्यादा बढ़ गई है इसके बारे मैं आज मैं बात करूँगा ये वीडियो आपको पूरी देखनी चाहिए और मैं आपको यही रिकमेंड करूँगा कि देखने से पहले इस वीडियो को आप पूरी तरीके से ओफलाइन कर लिजे क्योंकि हो सकता है कि ये वीडियो डिलेट करा दी जाए या मुझे प्रेशराइज किया जाए आज मैं बात कर रहा हूं सौरव के बारे में जो टेकनिकल जो आप लगा सकते हैं वह घटी है इनसान है मैं चाहता तो उसका नाम ले लिता दर नहीं किसी बात का पर फिर भी ठीक है कोई बात नहीं लेंगे उनका नाम उनके बारे में आज हम बात करने वाने इस्पेशली यह उनके उपर वीडियो है लोग उनको यूट्यूब पर भगवान बना बैठ है उसकी सचाई में आपको बतागो और उनने कहा कि मैं नीचे लेवल पर आके बात नहीं करता मैं आज बताना चाहूँगा मेरा लेवल क्या है 150 रुपे पर महीने से काम करके साइबर कैफे में अभी मैं तीन महीने में अभी मेरे को 15 लाख का कॉंट्रैक्ट मिला है अगर बोलोगे तो स्टेट्मेंट दिखा दूँगा अभी लाखो में मतलब मैं अपनी बढ़ाई नहीं कर रहा या मैं अपना शो आफ नहीं कर रहा बट अपने दम पर बिना माबाप से कुछ भी सपोर्ट लिए अपने दम पर बहुत अब मैं खुद चीजे खरेता हूँ एवन मैं माबाप की भी खुदी हल्प करता हूँ तो एक सो पचास रुपे महीने से लेकर और लाखो तक का सफर टैकिया है मैंने इतनी चोटी उमर में बलगी बहुत पहले जब मैं टीनेजर ही था रही बात बात करने के सुष्टाचार की और लहजे की और तहजीद की तो मैं आप से बात कर रहा हूँ टेकनिकल जी मैं आप से ज्यादा खुद को अच्छा समझता हूँ यह मेरा कोई घमंड नहीं है और ऐसा मैं शो आफ नहीं कर रहा यह मेरा विश्वास है अब आगे बात करते हैं कि कैसे इसकी स्टोरी कहां से शिर्य हुई यह इंसान कैसे पनपा और कैसे यूट्यूब पर इसने नेगेटिविटी फैला दी इसके बार में बात करेंगे एक यूट्यूबर थे वर्मा जी वर्मा जी ने शुरुवात की कोई उनको क्रेडिट नहीं देता बट यूट्यूब पर अगर किसी ने हिंदी में गैजट्स को रिव्यू करना शुरू किया फोन्स को रिव्यू करना शुरू किया हिंदी में तो पहले अच्छे सतर पर व वीडियो बनाई और वर्मा जी के चैनल पर अपलोड करने की रिक्वेस्ट की वर्मा जी ने खुरे दिल से एक्सेप्ट किया कि ठीक है आप मेरे ही कॉलेज से पड़े हुए हो और मैं इस वीडियो को डाल देता हूं था कि आपका भी कुछ भला हो जाए आप भी कुछ नया क करना चाहते हो उन्होंने ऐसा कर दिया और इसी जरिये टेक्निकल उसका है सौरव का चैनल चल पड़ा लेकिन बात यह है कि सौरव अब कभी भी उनको क्रेडिट नहीं देता और हमेशा उनसे मतलब दूरी ही बनाए रखता है अब लेवल की बात हुई कि मैं यहां तक चाहूं लोग बोलते हैं कि हमारे जो टेक्निकल हैं वो इतना बड़ा पहुचे हैं मैं आपको बता दूँ अगर जीओ नहीं होता और उनके चैनल को किसी ने पुछ नहीं किया होता उनकी वीडियो नहीं डाली होती तो आज भी 2 या 3 लाग पर होते यह मेरा दावा है अग चैनल को किसी ने प्रमूट नहीं किया जाता उनकी 300-300 वीडियो पर वीव नहीं आते और यह बात आप भी जानते हैं कि अगर चैनल को पुछ मिल जाए शुरुआत में कुछ देखने वाले लोग मिल जाए तो चैनल चल पड़ता है इसमें कोई भी नहीं बात किया तो इनक बात कर देने चाहूंगा इनके लेवल क्या है इनका बिजनेस है दुबाई में और यह कुछ इंजिनियर वगएरा कुछ है इन्होंने इंजिनियरिंग की है लेकिन यह अपने फैमिली बिजनस पर काम करते हैं मतलब जो इनका बिजनस है यह भी इस्टेवलिश किया हुओ नहीं है यह इनका family business है मतलब यह वो व्यक्ति हैं जो जन्म से ही मूँ में चांदी की चमच लेके पैदा हुए है इन्होंने कुछ struggle नहीं देखा कुछ भी चीज खुद से शुरुबात नहीं की यह दावा करते हैं कि इनको apple से job के offers आ रहें लेकिन उसका कोई भी प्रमाण हमारे पास नहीं है और पैसा हो तो लोग कोई भी प्रमाण वगड़ा कुछ भी बनवा सकते हैं अब हम बात करेंगे एक ऐसे यूट्यूबर की जो बहुत ही महनती था जिसका नाम था टेक्नो नुहेज एन यू एच एज टेक्निकल नुहेज एक बहुत ही हाड़वर्किंग यूट्यूबर एक बहुत ही अच्छा इंसान और उसने शुरुवात एक बॉटल होता है बॉ उस इंसान को सौरव उन्हें दो कोड़ी का इंसान कहा क्यों क्योंकि उसके पास पैसे नहीं थे क्यों क्योंकि वो थोड़ा सा उसको लगता था कि जिसके पास पैसे नहीं है सौरव को यह लगता था तो वो दो कोड़ी का इंसान है उन दोनोंने कोलाब भी किया था मैं पर कभी नहीं और जब उससे पूछा गया कि तुमने वह वीडियो अपने चैनल पर क्यों नहीं डाली या कोई भी पूछता है कि क्यों नहीं डाली तो पता है क्या जवाब दिया टेक्निकल ने बोला मेरे टैग से तुमको वीव तो आ गए ना अब अपना काम करो इतना गहम क्या प्रोफेसर लोगों को नीचे गिराना उनको गलत बोलना मुबाइल फोन के डबे खोलना और न्यूज रिपोर्टिंग करना सिखाते हैं मैंने तो आज तक ऐसा एंजिनियरिंग का कोई भी कॉलिज नहीं देखा अगर आपने देखा हो तो मुझे जरूर बताईएगा ये चैनल तो चलाते हैं टेकनोलोजी का खेर अच्छी बात है लेकिन आए दिन ये सिर्फ मुबाइल फोन के डबे ही खोलते हैं इनकी नीव स्ट्रॉंग नहीं है ये सिर्फ खोकली बाते करते हैं ये किसी आर्टिकल पर जाते हैं वहां से थोड़ी हेडलाइन पढ़ते है और इनको बखवास करना बहुत अच्छे से आता है अगर आप इनको दो तीन लाइन दे देंगे तो इस पर पूरे हफ़ते बखवास कर सकते हैं तो ये सिर्फ उस पर बखवास करते हैं इनकी नॉलेज खोकली होती है और उन्हें बिल्कुल भी इन खुद का कॉंसेप्ट क और इसे क्लिक बेटिंग कहा जाता है इनकी चैनल की ग्रोथ पर अगर आप नज़र डालोगे तो ज्यादतर वीडियो आपको वाइरल सिर्फ जीयो की न्यूज और आपसे कहते हैं कि इसको शेयर करें अगर आप जीतना चाहते हैं तो इसको जादे से जादा लोगों के करें तब ही मैं आपको यह आईफोन दूंगा और लोग पागलों की तरह एक आईफोन के पीछे उसको सब्सक्राइब कर देते हैं उनको नॉलेज से कोई लेना देना नहीं है अगर आप सिर्फ डबे खुलने देखना चाहते हैं बहुत अच्छी बात है लेकिन अगर आप कोई नॉलेज गिन करना चाहते हैं तो मैं आपको बता दूँ कि यह टेक्निकल आपकी खराब कर देगा और आप कुछ नहीं सीख पाएंगे आप सिर्फ एक न्यूज रिपोर्टर एक न्यूज रिपोर्टिंग और डबे खुलने के बीच में ही रह जाएंगे अब हम बात करते हैं gadgets to throw के बारे में या gadgets to आप समझ गयोंगे मैं किसके बारे में बात कर रहा हूं कुछ तीनों पहले या साल भर हो चुका उसको या ज्यादा वक्त हो गया होगा एक टीम बनी थी उसमें एक ऐसा सदस्य था जो काफी senior था जो की एक pro blogger था मैं यहां किसी की तरफ नही में जब यह उस technical को पता चलेगा तो बेहोश हो जाएगा वो एक pro blogger है और industry में बहुत पहले से हैं इसलिए उनको सारी company mobile phones भेजती हैं और इसलिए वो review करते हैं और इसलिए companyya उनका ख्याल रखती हैं आपको भी पता होगा किसी पर organization में अगर कोई employee जादा दिन तक काम करत बहुत उसको experience होता है तो वो company उस employee की बहुत respect करती है respect के तौर और established publishing platform के तौर पर वो उनको कुछ facilities भी provide करती है और इसलिए ऐसे pro bloggers और ऐसे जो YouTubers होते हैं उनको मनाली की tip या ऐसे घुमने की जगाद दी जाती है लेकिन इसका यह मतलब नहीं है कि आपको मनाली घुमाया और आप biased reviews देंगे रहे पाद biased की और paid reviews की तो मैं आपको बता दूँ अब मैं sponsorship के बारे में बात करूँगा paid के बारे में बात करूँगा technical यह जो सौरव है जो technical है इसके video के कई description में और आप इसके tech talks में और इसके tech news में आप इनके description में डाड़ी वाला जो इनसान है इसके description प्रमोशन में आप देखेंगे तो VPN के promotion भड़े पड़े और मैं आपको बता दूँ वह third class VPN है जिसका वह promotion कर रहा है जो आपको अच्छा बता रहा है कि आप VPN डाउनलोड कर सकते हैं इस वीडियो इस पावर्ड बाई ये और वो देखता भी नहीं है कि वो software क्या है कैसे काम करता है बस लगा देता है लेकिन वही चीज अगर कोई इंडिया में रहने वाला इंसान कमाए तो वो गलत है कोई व्यक्ति दुबई में रहे कि इंडिया से पैसे कमा के दुबई ल रहा तुम क्या चीज आपको लग रहा हो का मेरे बात करने का लेज़ा कितना खराब है और मैं उसको डाड़ी वाला इंसान क्यों बोल रहा हूं जितने भी यूट्यूबर से अभी तक मेरी बात हुई है मैं ज्यादा यूट्यूबर कमिनिटी से ज्यादा कनेक्टिड नही करता मैं एक मिशन के साथसाए और टेक्ट्नोलोजी की सिखाने मिशन के बारे मैं आया हूँ इए मिशन मैं पछुरू किया are to और जब मैंने देखा था कि लोगों को और क्यूट खोलना भी नहीं आता मैंने सुचा हमारी country में हम technology की इतनी ची बात करते हैं सबसे ज़्यादा software हमारी country से बनके जाते हैं software engineers बनके जाते हैं और उसी country में कुछ ऐसे level के लोग भी हैं कुछ ऐसे लोग भी हैं जिनको इतनी basics भी नहीं पता तो आप किसी भी यूट्यूबर से जिससे मैंने बात किया आप पूछ सकते हैं कि अभिशेक सागर कैसा इनसान है उसके बात करने का तरीका कैसा है और वो कितनी respect से बात करता है आपको पता चल जाएगा रही बात राखी सावन्त की तो मैं आपको बतादूर राखी सावन्त एक entertainer है और मेरी परवरिष ने मुझे ऐसा नहीं सिखाया कि मैं किसी औरत का नाम बीच में लाओ और किसी की ऐसी बिज़ती करूँ ये गलत बात है और मेरी परवरिष ने तो ऐसा नहीं सिखाया किसी और के बारे में मैं कह नहीं सकता जो लोग respect deserve करते हैं मैं उनको respect करता हूँ चाहे वो techno noise हो consumer हो support, my support हो या जितने भी लोग हैं उनको मैं support करता हूँ मैं उनका पूरा नाम नहीं ले सकता just मैं आपको एक idea दे रहा हूँ जो लोग hard working है, जो नीचे से उठे हैं आपने गौर किया होगा उनके उंदर बिलकुल भी घमन नहीं है बिलकुल भी घमन नहीं है down to earth है, आपसे इतने अच्छे से बात करते हैं उन्हें इंसानों से बात करने का दिल भी करता है बहुत दिल करता है, अच्छे लोग होता है बताने के लिए मेरे पास बहुत सारी बाते हैं लेकिन वो मैं फिर कभी आपको वीडियो में with proof दिखाऊंगा और मैं आपको ये सावित कर दूँगा, कि जो मैं बोल रहा हूं वो 100% correct है लोगों को चैनल बंद कराने की धंकी दी जाती है YouTube के कुछ employee है जो शायद उनके कुछ अच्छे दोस्त है या YouTube सिर्फ उनी को सपोर्ट करता है जो YouTube को ज़रा बिजनस ला सकते है वाजिब बात है, कोई भी company यही करेगी YouTube भी तो एक company है वो कभी भी company उनी को सपोर्ट करेगी नॉर्मल यूट्यूबर को नहीं करेगी मेरे चैनल आज बंद होता है, कल बंद हो जाता है I don't care मेरे पास इतना पैसा है कि मैं अगर बूलते हैं कि पैसे के लिए सागर कर रहा है अरे सागर तुम जानते कहा हूँ अब मेरे घर में wagoner चलाता हूँ मेरे पैसे से खरीदिया मैं सब कुछ मेरे पैसे से खरीदा है नीचे से उठाऊँ, अपने दम पर उठाऊँ, इस उमर में उठाऊँ और आने वाले दिनों में आप गवा होंगे, मैं कहां पहुचता हूँ और तब हम बात करेंगे कि कौन अपने लेवल पर आया है और कौन भीक से आगे बड़ा है और परिवार के पैसो पर उचल रहा है बोलते हैं कि मेरे पास बहुत पैसा है लोगों को धंका दिया जाता है बोलते हैं मैं कहीं से भी केस लड़ सकता हूँ जब इंसान का दिमाग खराब होता है तो केस तक तो बात पहुचती भी नहीं है आप क्या बात कर रहा है उनसी दुनिया में जी रहे हैं तो ये थी कुछ सच्छा ही उस इंसान की जो यूटीव पर भगवान बन बैठा है इसके उपर मैं और रेगुलर एपिसोड बनाता रहूँगा बहुत सारी बाते हैं कहने के लिए विद्प्रूफ हैं जो मैं आपको दिखा देना चाहूँगा इस वीडियो को तो आपने शायर डाउनलोड करी लिया होगा मुझे इस बात के और हैरानी होती है जब कोई इनसान आपको पेड या कुछ गलत बोल देता है किसी को भी तो वो इनसान कैसे चुप रह जाता है जो गैजट्स टू थो थो वाले जो थे व्यक्ति वो विचारे चुप रह गए और यही एक बड़पन होता है और मैं आपको बता दो उन्होंने बाइस रिव्यों नहीं किया था उन्होंने बस एक किसी को थोड़ा अच्छा बताया था अब उलते थोड़ा अच्छा और ज्यादा अच्छा क्या होता है या तो एक फोन खराब होता है या अच्छा होता है रिव्यू का मतलब होता है कि जो अच्छी चीजें उन्हें अच्छा बताया जाता है पर जो गलत चीजें उनको गलत बताया जाता है वो सारी चीजें सामने रखी जाती हैं इसी को रिव्यू कहते हैं लेकिन जो नए आए लोग हैं जिनको कुछ नहीं पता वो इस बात को कमी नहीं समझ पाएंगे और उस इंसान ने जिसको ऐसे किया, एक्स्पूज किया, जो भी किया वो इंसान कुछ नहीं बोला, बस थोड़ी सी सफाई दी और वो अपना काम करने लग गया हम बात करते हैं कि अपने काम पर ध्यान दो वो इंसान अभी तक काम पर ध्यान दे रहा है कौन चीक पब्लिसिटी कर रहा है और कौन नेगेटिविटी फिला रहा है ये आप जानते हैं और ये भी जानते हैं कि उसके आने से पहले यूट्यूब पर नेगेटिविटी का नाम भी नहीं हुआ करता था और उसके आने के बाद से उसके सबसे लड़ाई हुई कंजूमर, टेक्नो नुहेज सपोर्ट वालों से पंगावा था माई सपोर्ट से हुआ था लेकिन उनकी वीडियो डिलेट करा दी गई क्योंकि उन्होंने यूट्यूब के डिल्टी पॉलिटिक्स के बारे में बात की थी उन्होंने बताया था कि कैसे ये व्यक्ति महान बन रहा है ये बोलता है कि मैं इंडिया आता हूँ तो आप मेरा फाइदा उठाईए मेरे साथ वीडियो बनाईए कोलाब गीजी कोलाब दौनों तरफ से होता है एक तरफ से नहीं सिर्फ आप महान बन रहे हैं उनके चैनल्स पर आके और ये सिर्फ आपके फाइदे के लिए है उस यूट्यूबर के फाइदे लिए नहीं उस यूट्यूबर को ये नहीं पता है कि वो धीरे-धीरे अपनी पहचान खो रहा है, उसके चैनल पर कोई और व्यक्ति आ रहा है, और वो व्यक्ति और ज्यादा उपर चलता चला जा रहा है, और जो चैनल पर वो आया है, वो अपनी पहचान खोता चला जा रहा है, अगर ग्रो करना ही है, तो दोनों के चैनल पर डलनी चाहिए, कोलाइब का असली मतलब यही होता है, मैं आपके सामने और कुछ तथे रखूँगा, और अपने बारे में और उनके बारे में क्या जखड़ा हुआ था, उसके पूरे प्रूफ, विद प्रूफ आपको दिखाऊँगा, क्या हुआ था, क्या नहीं हुआ था, और उस इंसाने आगे क्या किया, बू मैं आपको दिखाऊँगा, इस इंसान के rates क्या है, यी review करने के कितने rate लेता है, यी भी काउँआ है, मैं आपको बता दू, और इसके rate मेरे को पता चल गए है, कहां से निकाले यह मत कहना, मैं کदिकल hacker हूँ, तारीफ नहीं कर रहा, ब में मिल तो आप से गली वीडियों में नमस्कार